नमस्कार विद्ध्यार्थियो ओल्लाइन का क्षाओं में आपका स्वागत है विद्यारतियो हमने पिछले वीडियो की अंतरगत जाना कि भारत में जो इंजिनिर्ग उद्ध्योग है वो कौन-कौन से सेक्टर में है और कौन-कौन से सेक्टर में इन उद्योगों की माध्यम से वी निर्माण वस्तों का उत्पन्त किया दार है देखिए भारत में जो मसीन टूल्स है उनका निर्माण भी भारत में मोटर गाड़ी जो है उनका निर्माण भारत में साइकिल सूत वस्तर या अन्य वस्तर बढ़ाने की मसीने इसके अलावा रेल के इंजन और रेल के डिब्बे बनाने का और जलपोत बनाने का वायुयान बनाने का यह सभी कारिय जो है वो आपके किसके माध्यम से किया जाता है वो आपके इंजिनिरिंग उद्योग के माध्यम से किया जाता और पिछले वीडियो में कुछ इंजिनीरिंग उध्योग पड़ेat, आज इसी संकला को आगे बढ़ाते हुए, हम नेक्स्ट इंजिनिरिंग उध्योग है, वायु यान उध्योग, उसको पड़ेंगे वायु यान उध्योग, देखो वाई वान उद्ध्योग की सबसे पहले बात करूँ है तो ये किसके दीन है पूर्ण रूप से सरकार के दीन है पूर्ण रूप से सरकार के नियंत्रण में है और पहला जो उद्ध्योग लगा भारत में पहला कार खाना वो कहा लगा गुनी सो चारीश में लगा और कहा लगा बैंगलूरू में लगा इसका नाम क्या था तो इसका नाम था हिंदुस्तान हिंदुस्तान एर क्राप्ट लिमिटेड एर क्राप्ट लिमिटेड हिंदुस्तान एर क्राप्ट लिमिटेड इसका नाम क्या था हिंदुस्तान एर क्राप्ट लिमिटेड था समझ में आ गया क्या नाम था हिंदुस्तान एर क्राप्ट लिमिटेड अब हिंदुस्तान एर क्राप्ट एरो नोटिस्क इंडिया लिमिटेड इंडिया लिमिटेड इस कार खाने के साथ ये मिल जाता है एरो नोटिस्क इंडिया लिमिटेड के कार खाने के साथ ये है मिल जाता है और इसके साथ मिल करके और जो वायू यार उद्ध्योग निर्मित करता ही है कारखाना इसका नाम रखा गया हिंदुस्तान हिंदुस्तान एरो नोटिस्क लिमिटेड देखो एक बार रिपेट कर रहा हूं गुरह सुच चालिस में जो है बैंगलूरू में हिंदूस्तान एरक्राप््ट लिमिटेड की इस्ता अपना हुई पहला 64 में Aeronautisk India Limited जो company है उसके साथ यह मिल जाता है दोनों हिंदुस्तान aircraft और Aeronautisk India Limited और क्या बढ़ गया हिंदुस्तान Aeronautisk Limited का निर्मान होता है सोट पॉम हिंदुस्तान Aeronautisk Limited बारत में यही कारखना जो है वह वायू यान उद्ध्योगों का वायू यान जो है उनका निर्मान करता है यह वायू यान उद्ध्योग में यह कारखना सबसे महत्पूर्ण है इस कारखने की देखे तु वरतवान में छे प्रमों के काईया है और इकाईय कहा कहा है तो यह है इकाईया के कोरापुट पूरिसा में है यह आपके नासिक माराष्ट में है यह इकाईया के बेंगलूरू पेंगनाटक में है। यह कई आपके लखनव लखनव यूपी में है लखनव में कौनशी जगह है कोरवा क्यों कोरवा की बात करें तो वो तो आपके आजाता है कहाँ पर कौनशी जगह है तो आपके हैं अंदर प्रदेश में वेक्षित्य लंगानाम है दोनों की राजनी है कानपूर भी कहा है उप्तर प्रदेश में तो रिपीट करता हूँ छे चे जो से एंत्र लगे हैं उनके नाम याद रखना कोरापुट, उडिसा, बैंगलूरू, करनाटक, नासिक, महरास्ट, लखनव, योपी, योपी, लखनव में कौन सा कोरबा, हैदराबाद, आंदरप्रदेश और कानपूर, योपी, ये आपके प्रमुख, जो वायुयान उद्योग की इकाईया है, जो किसकी है, हिंदुस्तान air notice के limited की है, अब इसके दोपारा, जो बनेवे पोत है, यानि जहाज है, वायुयान जिसे बोल सकते हैं, उनका उप्योग, इंडियन air lines करता है, और आपकी वायुषेना करती है, वायुषेना और इंडियन air lines का उप्योग करता है, समझ में आ गया होगा पहला, इसके बाद ह देखते हैं पाठे करम अनुसार वो है आपका सूचना प्रोध्योगी की सूचना प्रोध्योगी की उद्योग कोई सा उद्योग है सूचना प्रोध्योगी की उद्योग तो विद्यार्तिव यहां से जो प्रशन आते हैं काफी प्रशन यहां से पूछते हैं तो पहला प्रस्ण यहां से बनता है कि सूचना प्रोध्योगी की उद्योग कैसा उद्योग है तो एक ज्यान आधारित उद्योग है कैसा है ज्यान आधारित उद्योग है सबसे पहली बात कैसा उद्योग है ज्यान आधारित उद्योग है क्योंकि इसमें जो उत्पादन होत तरीके से उच्च प्रोध्योगी की और निरंतर सोध और अनुसंधान की अधार पर होता है इसलिए इसे हम क्या बोलते हैं ग्यान प्रोध्योगी की उद्योग बोलते हैं यान आधारित उद्योग बोलते हैं अब इस छेतर में देखें तो सूचना प्रोध्योगी की उद्य किया है लोगों की जीवन सेली में बदलाव किया है लोगों के आर्थिक डाचे में इसने क्या किया है बदलाव किया है और वो कैसे किया है क्योंकि इस उद्योग के दुरान बनने वाली वस्तुए है जिनकी मैं बात करूं तो इसमें आपके टेली विजन है आपके टेली फोन है, टेलिफोन है, टेलिफोन है, और रडार, रडार जानते हो, जो आपके दिसासुचक के रोपरे चाफ करती है, जल पोतों के आगे लगती है, Y1 के आगे लगती है, इसके अलावा आपके मुभाइल फोन है, मुबाइल फोन है इसके लावा आपके जय प्रोध्योगी की अंत्रिक्स उपकरण है कंप्यूटर की सामगरिया है मतलब जितने भी यह आपके टेकनोलोजी जो इंस्टुमेंट है वो आपके किस उध्योग के दुरान निर्मित है वो सूचना प्रोध्योगी की उध्योग के दुरान निर्मित है तो इसमें electronic के जितने भी उपकरण है ठीक है dedic संचार के और computer के आधरी सभी उपकरणों का निर्माण कौन से उद्योग में किया जाता है सुचना प्रअध्योगेकी उद्योग में किया जाता है क्योंकि यह क्या है ज्ञान आधरी उद्योग है तो याद करना कि कोन से उपकर जाता है अब इसके बाद हम बात करें कि यह सूचना प्रयोगे की है उसके संदर में एक सहर जिसका नाम में लूँ हैं वैंघलुरू है जहर का नाम क्या हैै बैंगलुरू कहा कहा है करनाठा का भी बात कि हम इन जो बेंगलूरू है इसको हम इलक्ट्रोनिक उध्योग या सूचना प्रोध्योगी की उध्योग सूचना प्रोध्योगी की उध्योग का केंद्र सूचना प्रोध्योगी की उध्योग का केंद्र भारत की सिलिकन वेली कहते हैं यह प्रश्ण आपके बहुत ही most important प्रश्ण है कि बैंगलूरू है उसको हम सूचना प्रद्योग की उद्योग का केंदर कहते हैं और भारत की Silicon Valley भी कहते हैं तो Silicon Valley जो नाम आया है न वो Silicon Valley कहां का छेत्र है तो Silicon Valley आपके USA का कहां का छेत्र है तो Silicon Valley आपके कहां का छेत्र है USA का छेत्र है और USA में भी कहां पर है Silicon Valley की स्थती हम देखें तो Silicon Valley आपके USA के दक्षिन में है दक्षिन में है Silicon Valley और यहां पर लास एंजिल जिसिप जो नगर है कैलिफोर्निया की पास तो यह Silicon Valley है, और 3 है, वो है Silicon 1, उत्र में क्या है Silicon One है और नीचे वाढ़ा क्या है Silicon Valley, तो यह सूचना प्रद्योगी के अंदर माना जाता है, इसलिए, भारत का जो Bangalore है, वो सूचना प्रद्योगी के छतर में बहुत आगे है, इसकार से भारत के Bangalore को, हम क्या बोलते हैं, भ कि कौन-कौन से छेतर में हमारे सुचना प्रद्योगे की उद्योग है वो निरमित है या लगे हुए हैं तो 1950 में 1950 में बेंगलूरू में ही आपके इंडियन टेलिफोन इंडियन टेलिफोन इंडियन इन्रस्ट्रिज किस तापना की गई और इसकी इकाया कहा का है इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज आई टी आई हम इसको नहीं लेंगे क्या लेंगे इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज क्या लेंगे इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज सोट में लेख दिया है मैंने Indian Telephone Industries जो है उसकी हिकाया एक तो स्री नगर में है एक आपके राइ बरेली कहां पर है UP में एक आपके नेनी इलाबाद कहां पर UP में है ये भी UP में है ये भी UP में ये जेंडिजे आपके तीन चेतरों में Indian Telephone जो आपके इंडस्ट्रीज है इसका इंडियन टेलीफोन जो इंडेस्टीज है उसकी स्ताफचना की गई है तीन छेत्रों में पहला तो बेंगलोरू है और तीन इक आये इसकी सीनगर राइबरेली और नेनि यह है इसके बाद हम बात करें भारत में इलक्ट्रोनिक जो उद्योग है जो उसका कारका नाम भा भारत कि इलक्ट्रोनिक्स के के phones हैंaltet का कार खाना कहां पर है वह भी बैंगलोरू में है उलक्ट्रोनिक्स का कार खाना विका यह बैंगलोरू में है भारत सेना के लिए मोसम विभाग के लिए और आकास वानी से सम्मदित इलेक्ट्रोनिक उपकरणों का निर्मान करता है और हिंदुस्तान केबल जो है हिंदुस्तान केबल क्या करती है टेलीफोन के तार बनाती है ये उद्योग आपके मुख्यत भारत में है इसके लावा देखे कि जो आपका इलेक्ट्रोनिक उद्योग है उसको हम स्वाय चंद उद्योग कह सकते है इलेक्ट्रोनिक उद्योग को कौन सा उद्योग कह सकते है स्वाय चंद उद्योग कह सकते है देखो स्वाय चंद उद्योग कौन सा होता है ऐसा उद्योग जो किसी विशिष्ट कल पूर्जे पर आधारित नहीं होता जो छेतर से उसको कच्छे माल मिले उनसे ही है वो क्या करता है वस्तुमका निर्मान कर देता है विशिष्ट कच्छे माल के सोत पर विशिष्ट मिकोग पर यह निर्भर नहीं होता है और यह उत्प पादन कई से जो कच्छा माल मिले उसी क्या धार पर ये क्या होता है पादन कर लेता है इसलिए सुचना प्रद्योगी की उद्योग क्या है एक स्वाच्छंद उद्योग है अब भारत में जो कुछ सौप्ट्वेर पार्क बने वे हैं सौप्ट्वेर पार्क सौफ्ट्वेर प्रद्योगी की पार्क कौन-कौन से हैं उनके नाम जाने तो सबसे पहले हम दक्षिनी भारत की बात करते हैं तो बैंगलूरू है जो सिली कनवेली है दूसरी बात करें तो मैशूर है करनाटकाई तीसरी की बात करें तो केरल का तिरुवन्त पुरम है चोथ्य की बात करें तो चेन नहीं है तमिलाडू का पांचवे की बात करें तो आपके तेलंगाना का कौन सा है हेद्राबाद चोथ्य की बात करें तो आपके आंद्रपडेज का है विसाखा पटनो आंद्र प्रजेस का कौन सा है विसाका पत्नम है इसके अलावा हम बात करें यहाद हो गयोगा वेंगलूरू मैशूर तिरुवन्तपुरम चैननी हैदराबाद विसाका पत्नम इसके अलावा आपके महरास्ट का एक तो पूने है एक मुंबई है पूने है मुंबई है मद्य प्रदेश का आपके इंदोर है इसके अलावा गुजरात का गांधी नगर है गांधी नगर है इसके अतिरिक्त देखें तो आपके राजस्तान का जेपूर है उडिसा का भूनेश्वर है हर एक स्टेट में आपके क्या बने हुए है टेक्नोलोजी पार्क बने हुए हैं सॉप्ट्वेर पार्क बने हुए हैं इसके अलावा देखें तो पसी मंगाल का कॉलकता है इसके अलावा आपके यूपी का नोईडा नाम तुड़ा हुए है यूपी का नोईडा दिल्ली इसके अलावा आपके मुखाली पंजाब पंजाब में कुछ सा है मुखाली है फिर आपके स्री नगर गुवाहाटी असम गुवाहाटी असम ये प्रमुक आपके टेकनोलोजिकल पार्क या सौप्टिवेर पार्क जिसे हम बोल सकते हैं ये आपके भारत की प्रमुक सौप्टिवेर पार्क है जो क्या करते हैं ये भारत के अंदर जो भी सूचना प्रोद्योगी की आधारित उत्पाद है उसका ये निर्मान करते हैं और भारत के आर्थिक विकास में लोगों की जीवन से ली में लोगों के रोजगार छेतर में इन सब उद्योगों का इन सब टेक्नोलोजिकल पार्कों का बड़ा ही योगदान है विद्यार्तियों हमने भारत में इंजिनिरिंग उद्योग के संदर में पड़ा लेकिन वर्तमान स्थक्ति को देखते हुए भारत जो है वो इंजिनिक उद्योग में एक बड़ी सक्ति बनता जा रहा है लेकिन फिर भी इंजिनिक उद्योग के चेतर में देखे तो काफी समश्य है हमारे सामने है तो आपके जो दो नंबर का या तीन नंबर का प्रस्न आपके आता है कि इस उद्योग की कौन-कौन सी समश्य है उद्योग की समश्य है कौन-कौन सी है इंजिनिक उद्योग की तो सबसे पहले समझे आपके सामने आती है कच्चे माल का अभाव है क्या है कच्चे माल का अभाव देखो इसमें कलपूर्जों के लिए जो एक विशिष्ट इस्पाद चीए विशिष्ट लोहा चीए उस विशिष्ट लोहे की हमारे यहां क्या है कमी है और हमें वो क्या करना पड़ता है आयात करना पड़ता है तो वो हमारे लिए क्या है पुद्योगों के विकास में एक बाधा का करण है दूसरी बात कि हमारे यहां जो पूंजी का अभाव है और पूंजी के अभाव के करण हमारे जो कारखाने यह तो सारवजनिक इस्तर पे क्या होता है या किसी प्रकार का विदेशी निवेसिस में करना पड़ता है यह भी क्या है विकट समश्या है तीसरी में बात करूं कि जो भी हमारे निर्यात होता है या हमारे जो आयात होता है उसमें क्या है कर का भार ज्यादा है टेक्स ज्यादा है और टेक्स ज्यादा है वो कि हमारा जो उद्योग है ये कौन सा सूचिना प्रोद्योग की उद्योग इसमें क्या है विद्येशी प्रतिस्पदा है यानि बाहर की बहुत सारी कंपनियां है वो इस शेतर में क्या है बहुत आगे पहुंच चुटी है और भारत इसके संदर में क्या कर रहा है प्रतिस्प उत्पादन की शम्ता है हमारे पास में उसका पूर्ण उत्पादन नहीं कर पारे यह भी एक बड़ी समश्या है और हमारे पास में टेक्नलोजी के अभाव में हमारे पास में गुण वक्ता की भी क्या है कमी है जिसके अधार पे हम विद्येशी प्रतिस्प्रदा में फोड़ बीच में क्या है आती है और उद्योगों की विकास को प्राय अवरुद्ध करती है एक बार में रिपीट करूँ देखो एक दो कच्छे माल का भाव है पुंजी का भाव जिससे नीजी छत्र के जादा जादा उद्योगों का विकास नहीं कर पारे हमें सारवजनी की आधार प क्या नहीं कर रहें उत्पादन नहीं कर रहें दूसरी बात कि हमारे पास में टेकनोलोजी का विकास नहीं है और टेकनोलोजी के विकास के नहीं होने के कारण हम जो एक जो सबसे महत्वपूर्ण इस्तान जो हमें मिलना चीए उस बाजार में वो नहीं मिल पाता है और हम प बारत सरकार ने जो पृरियास किया उन्हें पृरियास के अंतरगर्द देखें तो बारत सरकार ने कुछ मैं एसी योजनाई ऐसे कारेकरम चलाए जो इन उद्जोगों की विकास के लिए काम करें तो बारत जो है वर्तमान इस तत्री में बताओं तो भारत पहले काफी मात्रा में विनिर्मित उत्पादों का आयात करता था क्या करता था आयात और वर्तमान हम ट्रेड की बात करें तो भारत है अमिरिका चाइना ब्रिटेन ब्रिटेन अमरीका चाइना ब्रिटेन एवं आपके रूस जैसे देशों को क्या कर रहा है इन इंजिनिरिंग मालों का यानि जो वस्तुए है जो आपके मशीने है उनका क्या कर रहा है नीरियात कर रहा है मतलब पहले आयात तक था और आज क्या बन गया बारत बड़ा नीरिया तक बन गया और इस तानी स्तर पे भी देश के अंतर के भाग में भी क्या है इन इंजिनिक उद्यों की माल बड़ी है सोरी मांग बड़ी है क्यों बड़ी है मांग क्योंकि बारत में भी अन्य उद्योगों का विकास हो गया, इसलिए मशीनों की मांग तो बढ़ेगी ही, अब बारत सरकार क्या कर रही है, बारत सरकार ने इसके लिए कौन-कौन से कारेकरम चलाए है, उने कारेकरमों में सबसे पहले में बात करूँ, आपके एक तो आता है, कवाया? मेक इन इंडिया, यह आया आपके 25 सितंबर 2014 को वाया? इसका उद्धिश भारत करो बारत उसमें निर्मान हों मेक इन इंडिया मैरे इन इंडिया तो इसमें क्या था कि भारत को क्या बणाना ? मेन्योफेक्टरिंग हप बनाना इसका सबसे महतपून उदिश है था इसके अंतरगत नए आविश्कार और नए प्रजोगिकों क्या गया ? प्रोसान दिया गया और भारत में विदेशी निवेश को कौन चित्र में आपके निर्मान चित्र में विदेशी निवेश को भी क्या है प्रोसान दिया गया ये सबसे महतपूर्ण जो कदम था भारत सरकार का इसी कदम के बाद देखें तो दो दो प्रमुख योजना एक तो ह आपकी stand up India stand up India और एक है आपकी start up India एक तो है आपकी stand up India एक आपकी है start up India stand up India यह है जो scheme है वो आपकी 15 अगस्त 2015 को आई 15 अगस्त 2015 को आई और यह scheme जो है इसकी गोष्णा तो 15 अगस्त 2015 को गई और यह scheme 5 अप्रेल 2016 को लागू हुई कौन सी stand up India stand up India scheme क्या है इस scheme में देखें तो इसकी सुरुवात आपके कहां से हुई थी नौइडा उत्तरपदेश से हुई थी नौइडा यूपी से हुई थी और इस scheme में देखें तो बेंक जो है अनुसुज जाती अनुसुज जाती के जो लोग है उनको और जो महिला उद्यम ही है उनको दस लाग से एक करोड रुपे तक की रासी उपलब्द कराएंगे रिन रासी एक तो पहली scheme तो यह थी दूसरी scheme क्या थी कि जो stand-up योजना है उसमें उधार करताओं को जो रिन दिया जाता है ये रिन कौन से बेंक से दिया जाएगा ये दिया जाएगा सीड़ी सीड़ी बेंक से रिन दिया जाएगा सीड़ी का मतलब है भारतिय लगू उद्योग विकास बेंक भारतिय लगू उद्योग विकास बेंक से इसको क्या मिलेगा रिन मिलेगा और दूसरी बात इस रिन को साथ वर्सों तक मतलब चुकाने की अवदी है वो कितनी साथ वर्षों तक रखी जाए और इस रिन के अंतरगत देखें तो रास्तिय क्रेडिट गारंटी ट्रेस्ट कंपनी जो है उसको भी यह है अधिकार दिया गया कि इस रिन संबंदी जो कौन सी कंपनी है नेशनल क्रेडिट गारंटी जो ट्रेस्ट कंपनी है यह क्या करेज़ए इस रिन के संचारंग के लिए एक एजनसी के रूप में स्थाफित कि गई और यह है लोगों के लिए जो रोजगार उद्यों की स्तापना करना चारहे है उनके लिए रिन के लिए यह कंपनी भी यह का scheme कर रहे है अब जो दूसरी है इतलो समझ में आगया हुआ इस्टेंड अप इंडिया 15 अगस्त 2015 को ठीक है पाँच अप्रेल 2016 को क्या हो गया यह सुबारम हो गया इसका कहा से हुआ नोईडा उत्तरपदेश से हुआ कौन से बैंक को रिन देने की बात की शीड भी और कौन सी एजेंसी को क्रेडिट गारंटी ट्रेस्ट कंपनी को क्या है रिन योजना के लिए एक एजेंसी बनाए गया तो एजेंसी किसको बनाए गया नेशनल क्रेडिट गारंटी ट्रेस्ट को एजेंसी बनाए गया रिन चुकाने की अदिक्तम हो दी साथ वरसल मानी गई और दस से लाग से करो अप इंडिया स्टार्ट अप इडिया जोजिना कव आई सोला जन्वरी दो जार सोला को प्रदान मंत्र जी ने स्टार्ट अप इंडिया का एक्शन प्लान दिया और इसका उडेश्य था लोगों को क्या देना वित्ये मदद देना और जो रिन दे रहे हैं उनमें भी क्या देना रियायते देना इसका क्या था उदेशे था ये जो स्टार्ट अप इंडिया था इसके द्वरा ये निशित किया गया कि लोगों को जब उद्योगों के विकास खड़ने के लिए हम वित्ये मदद और रियायते तो उद्योगों का विकास होगा और यह है उद्योग है वो क्या करेंगे काफी मात्रा में लोगों को रोजगार देंगे साथी साथ यह उद्योग है काफी मात्रा में विनिर्मित वस्तों का निर्मान भी करेंगे इसलिए इस वित्ये मदद के लिए स्टार्ट अप कोस का नि दुमान किया गया जो वित्य इस्टारट अप घोश था इसमें जो अरम में 25 जार करोड रुपय का बजट था बाद में 10 जार करोड रुपय की जो राशी है उसके साथ 4 वर्सों के लिए इस 코र को क्या कर दिया अरब निर्मित कर दिया गया पहले स्टार्टिंग जो वित्य प पोस्का निर्मान कर दिया गया वह एक scores क्या कर रहा है ये है लोगों को वित्तिय मदद दे रहां है और ये दोनों ही आपके एकա इंडिया स्टार्ट इंडिया और मैक निडिया यहां कि तीनों महत्व काउंखे रूजनाई है तेनों महत्वकां रूजनाइब। भारत में उद्योग्स के विकास के लिए रहे हैं तो विद्यार्थियों वन्убли монาол Chandra साथ ही हम रहना की भारत में इंगेम्पर्ड देगों की कोंड़ समश्फा है और भारती वर्तमां सरकार इन उद्र ZombiKab के विकास के लिए कोंड़ सी योज़नाये चला रही है और इन योजनाओं के साथ भारती सरकार युवाओं को भी क्या कर रही है प्रोसाइट कर रही है युवाओं को प्रोसाइट करने के लिए कौन सी योजना चला रही है प्रदानमंत्री प्रदानमंत्री कोसल विकास योजना कौन सी योजना चला रही है प्रदानम development program प्रामिप्री कोसल विकास योजना तो यह जो योजना है यह कब आई थी यह अई थी 20 मार्च 2015 खवई थी 20 मार्च 2015 को आई थी और योजना का हुदेश था कि बारत में जितनी भी जुल भ्यक्ति है जो रोजगार की इच्चुक है उनको क्या दिया जाए प्रक्षिक्षन प्रदान किया जाए उनको प्रक्षिक्षन के लिए बैतर पाठिक्रम दिया जाए और ट्रेंड शिक्सकों से उनको प्रक्षिक्षित करा करके और उद्योगिक चेतर में विकास के लिए क्या है नए कदम उठाए जाए तो विद्यारतियों हमने इसके साथ ह भारत में विनिर्मान उद्योग के लेशन को कम्प्लीट कर लिया है इसके बाद अगले वीडियो में हम अगले लेशन को पढ़ेंगे धन्यवाद